हेलो वेलकम फ्रेंड, एक बार फिर स्वागत है आपका student adda पर। मैं हूं KS Tomar. दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे IGNOU Ki 2 Badi Updates के बारे में जो अभी हाल ही में IGNOU की वेबसाइट पर देखने को मिली है। और ये दोनों अपडेट आपके लिए जानना काफ़ी ज़रूरी है क्योंकि ये आपके जून 2021 एग्ज़ाम फॉर्म से रिलेटेड है, साथ ही साथ आपके दिसंबर रिजल्ट से भी रिलेटेड है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो जैसे ही आप IGNOU की ऑफिशियल वेबसाइट www.ignou.ac.in पर आएंगे तो आप वेबसाइट पर आके नीचे अगर अगर आप अलर्ट सेक्शन में जाते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पर दिया गया है online submission of exam form June 2021 term end examination, यानी कि जून 21 एग्जामिनेशन के लिए आपके जो एग्ज़ाम फॉर्म है उनको फिल करने का प्रोसीजर IGNOU की वेबसाइट पर स्टार्ट हो चुका है। साथ ही साथ दूसरी अपडेट यहाँ पर जो देखने को मिली है वो है आपके री एवोल्यूशन रिजल्ट को लेके, यानी कि दिसंबर 2020 में जिसने री एवोल्यूशन के लिए अप्लाई किया था उनके रिजल्ट भी IGNOU ने अब डिक्लेयर कर दिए हैं। हालांकि कंप्लीट रिजल्ट अभी डिक्लेयर नहीं हुए हैं, बट कुछ सब्जेक्ट के रिजल्ट आ चुके हैं। अगर आपने फॉर्म भरा था तो आप रिजल्ट चेक कर सकते हैं। सबसे पहले बात करते हैं एग्जामिनेशन को लेकर। तो एग्ज़ाम फॉर्म के लिंक पर अगर हम क्लिक करें तो आप इस पेज पर आ जाएंगे। यहाँ पर गाइडलाइन और इंस्ट्रक्शन का ये पेज है एग्जामिनेशन फॉर्म का। यहाँ पर सभी गाइडलाइन और इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं जो काफ़ी ज़रूरी हैं आपके लिए जानना। सबसे पहले देखते हैं यहाँ पर जो एग्ज़ाम फॉर्म भरने की लास्ट डेट है वो 15 जून 2021 है, वो भी विदाउट लेट फीस, यानी कि 17 मई 2021 से लेके 15 जून 2021 तक आप अपने एग्ज़ाम फॉर्म फिल कर सकते हैं। उसके बाद अगर हम बात करें फ़ीस की, तो यहाँ पर फ़ीस इस बार दो सौ रुपये पर कोर्स कर दी गई है, जो कि पहले डेढ़ सौ रुपये थी, उसको अब दो सौ रुपये कर दिया गया है। हालांकि IGNOU को फ़ीस नहीं बढ़ानी चाहिए थी, बट फिर भी उन्होंने इस बार डेढ़ सौ रुपये की जगह दो सौ रुपये फ़ीस कर दी है, जो कि थ्योरी और प्रैक्टिकल क्लासेस दोनों के लिए ही है। देन अगर हम बात करें बाकी गाइडलाइंस की, तो यहाँ पर काफ़ी सारी गाइडलाइन और इंस्ट्रक्शन आपको देखने को मिल जाएंगे। सबसे पहले आपको यहाँ पर ये बताया गया है कि कौन-कौन स्टूडेंट यहाँ पर एग्ज़ाम फॉर्म फिल कर सकते हैं, यानी कि जिन सभी स्टूडेंट ने जून 2020 या दिसंबर 2020 में एग्ज़ाम दिए थे और उनके एग्ज़ाम क्लियर नहीं हो पाए थे तो वो भी इस फॉर्म को भर सकते हैं। यानी कि जो भी वैलिड सब्जेक्ट्स हैं, जो भी वैलिड कोर्सेज़ हैं, वो सभी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि अगर आपका दिसंबर का सेशन है तो आप इस सेशन में अप्लाई करेंगे, अगर आपके फ्रेश कोर्स हैं तो आप इस सेशन में अप्लाई नहीं कर पाएंगे। ये एग्ज़ाम फॉर्म उन सभी के लिए है जो जुलाई 2020 सेशन के लिए वैलिड थे, यानी कि वो जून 2021 में भी एग्ज़ाम दे सकते हैं, या फिर वो सभी स्टूडेंट जिनके कुछ सब्जेक्ट्स रह गए थे, जिनको पास आउट नहीं कर पाए थे, वो सभी इस एग्ज़ाम फॉर्म को फिल कर सकते हैं।
सो, यहाँ पर काफ़ी सारी गाइडलाइंस दी गई हैं, तो आपको इन सभी गाइडलाइंस को केयरफुली पढ़ना है अगर आप एग्ज़ाम फॉर्म फिल करने वाले हैं, क्योंकि अगर आप इन गाइडलाइन को नहीं पढ़ेंगे तो हो सकता है कि बाद में आप कोई मिस्टेक कर दें। तो इसलिए इन सभी गाइडलाइन को एक बार ज़रूर पढ़ें और उसके बाद अगर आपको फॉर्म भरना है तो गाइडलाइन पढ़ने के बाद आप डिक्लेरेशन बॉक्स पर राइट टिक करें और नीचे proceed to fill online examination form पर आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपको अपना प्रोग्राम कोड डालना होगा, एनरोलमेंट नंबर और आपको रीजनल सेंटर कोड यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा, जो भी रीजनल सेंटर आपका है। सभी डिटेल डालने के बाद आप सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक करके उसके बाद अपना बाकी एग्ज़ाम फॉर्म भर सकते हैं। एग्ज़ाम फॉर्म भरने को लेकर मैंने काफ़ी वीडियोस बनाई हुई हैं, आप उन वीडियोस को देखकर अपना एग्ज़ाम फॉर्म भर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि मैं न्यू वीडियो बनाऊं इस टॉपिक पर तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं, देन मैं आपको न्यू वीडियो बता बना के कम्प्लीटली इसमें समझा दूंगा। देन अब बात करते हैं जो दूसरी अपडेट रीएवोल्यूशन रिजल्ट को लेकर थी, उस पर अगर आप क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पर 20 मई को ये अपडेट हुआ है और यहाँ पर लिखा है click here for re evaluation result December 2020। जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं आप नेक्स्ट पेज पर आ जाएंगे। यहाँ पर आपको सिंपली अपना एनरोलमेंट नंबर फिल करना होगा और सबमिट करना होगा। सबमिट करने के बाद अगर आपने यहाँ पर री एवोल्यूशन का फॉर्म फिल किया था और आपका रिजल्ट आ चुका है तो यहाँ पर आपको डिस्प्ले किया जाएगा। अदरवाइज़ आपको कुछ इस तरह का डिस्प्ले होगा जहाँ लिखा होगा enrolment number not found, result yet to be declare, यानी कि आने वाली अपडेट्स में बाकी रिजल्ट डिक्लेयर हो जाएगा अगर आपका रिजल्ट अभी तक डिक्लेयर नहीं हुआ है। सो ओवरऑल ये दो बड़ी अपडेट IGNOU की तरफ से 2 से 3 दिनों में देखने को मिली है और आप सभी स्टूडेंट के लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगी, जो सभी स्टूडेंट अपने एग्जाम फॉर्म फिल करना चाहते हैं या सब या वो सभी स्टूडेंट जो दिसंबर 2020 री एवोल्यूशन रिजल्ट का वेट कर रहे थे। सो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। मैं मिलूंगा आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक अपना ध्यान रखिएगा and thank you so much for watching.